Good morning everyone, fifth class. Today is tenth of November और डे है ट्यूसडे। तो चलिए आज रिवीजन करते हैं। आपको सिलेबस भेज दिया गया है। सिलेबस है आपका chapter number four, fifth, six, seven and ten. ठीक है, फिफ्थ चैप्टर में से आपको मैंने बता दिया है कि फिफ्थ चैप्टर में से छोटे छोटे क्वेश्चन है, उसमें से ज़्यादा कुछ आएगा नहीं, तो आपका सिलेबस वही है four, six, seven and ten chapter. ठीक है, फोर चैप्टर हैं। तो चलिए आज कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन डिस्कस करते हैं, जो जिन क्वेश्चन की आपने आज प्रैक्टिस करनी है घर में, ठीक है, रिवीजन करना है। ठीक है, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले एक क्वेश्चन जैसे कि बार बार जो है वो एग्जाम में कई बार पूछा जाता है कि जैसे जैसे कॉस्ट ऑफ वन के जी, ठीक है, कॉस्ट दी गई है वन के जी पोटैटो हो सकता है, टमाटो हो सकता है, कुछ भी हो सकता है, ठीक है, अनियन हो सकता है, ठीक है, या कैरेट हो सकती है, या गॉर्ड या टमाटो, ठीक है, कुछ भी हो सकता है। ठीक है, तो आपको जो है मान लो कॉस्ट दे रखी है, ठीक है, कॉस्ट ऑफ मान लो पोटैटो की दे रखी है, ठीक है, पोटैटो होता है आलू, ठीक है, P O T A T O, potato की जो कॉस्ट है मान लो कुछ भी दे रखी है, मैं ले रहा हूँ यहाँ पे फोर्टी, फोर्टी रुपीज़। ठीक है, तो आपको पूछा गया है कि then cost of two K G के पूछ सकता है, थ्री के जी की पूछ सकता है, ठीक है, then then cost of two K G potato, तो टू के जी की निकाल रहा हूँ मैं पहले, ठीक है, आपने पूरा लिखना है, मैं यहाँ पे सिर्फ यही बताना चाहता हूँ कि आपने करना कैसे है उसको। ठीक है, तो कॉस्ट एक के जी पोटैटो की कितनी है, कॉस्ट ऑफ पोटैटो एक के जी होगा यहाँ पे, एक के जी पोटैटो की जो कॉस्ट है वो कितनी है, फोर्टी रुपीज़ है। तो पूछा टू के जी कितनी होगी, तो टू से मल्टीप्लाई करिए, टू मल्टीप्लाई बाई फोर्टी कितना आ जाएगा, एटी, ठीक है, एटी रुपीज़ जो वो इसकी कॉस्ट होगी। अगर मान लो आपसे पूछा गया कॉस्ट ऑफ थ्री के जी, तो कॉस्ट ऑफ थ्री के जी निकालिए, कॉस्ट ऑफ थ्री के जी, तो थ्री से मल्टीप्लाई करिए, three multiply by forty, four three जो होता है ट्वेल्व, ट्वेल्व आ गया, एक जीरो है, वन ट्वेंटी। ठीक है, तो जो पोटैटो की जो कॉस्ट है वो कितनी आ गई, वन ट्वेंटी। ठीक है, तो ऐसे आपने इन क्वेश्चन को करना है। ठीक है, ये तो बहुत ही सिंपल क्वेश्चन था। अगर मान लो आपको आ, कुछ इस तरह से आ, पूछा जाए, ठीक है, मान लो कॉस्ट ऑफ, ठीक है, cost of cost of one K G, one K G tomato पूछ लिया मान लो, ठीक है, टमाटो पूछ लिया मान लो, तो जो टमाटो, ठीक है, T O M A T O, ठीक है, टमाटो, तो टमाटो की जो वन के जी टमाटो की जो कॉस्ट है मान लो यहाँ पे दी गई है कुछ भी, मान लो जैसे ट्वेल्व दी गई है, ठीक है, तो आपको पूछा गया है कि हाफ के जी का कितना होगा, मान लो आपसे हाफ के जी का पूछ लिया, तो हाफ के जी का कितना हो जाएगा, देखिए यहाँ पे जो वो ये फ्रैक्शन में दिया गया है हाफ, तो इसको आपने कैसे निकालना है, ठीक है। आपको पता है कि ट्वेल्व का हाफ जो है वो सिक्स आ जाता है, ट्वेल्व का हाफ जो है वो सिक्स आ जाता है, लेकिन आपने जो है वो ये तो छोटा सा क्वेश्चन है, अगर बड़ा क्वेश्चन आ जाए तो कैसे हाफ करना है उसका, तो वन बाई टू, तो वन बाई टू से मल्टीप्लाई करिए, सिंपल है, वन बाई टू से मल्टीप्लाई करिए ट्वेल्व, ध्यान रहे ट्वेल्व जो है वो ऊपर न्यूमरेटर में है, ठीक है, नीचे इसके कुछ नहीं है तो वन होता है, ठीक है। तो आप काट सकते हैं, बीच में मल्टीप्लाई है, बीच में अगर मल्टीप्लाई हो तो आप ऐसे क्रॉस में काट सकते हैं, ऐसे ऐसे, ठीक है। तो टू वन जा टू, सिक्स टू जा ट्वेल्व, आपका आ गया आंसर सिक्स, सिक्स रुपीज़ का आएगा एक के जी टमाटो, ठीक है, six sorry half K G tomato आएगा सिक्स रुपीज़ में, ठीक है। एक के जी की जो कॉस्ट है वो है ट्वेल्व रुपीज़। अब मान लो ऐसा क्वेश्चन ना, ना पूछ करके आपको कहीं ऐसा क्वेश्चन पूछ लिया, जैसे मान लो, जैसे मान लो आपको पूछ दिया उन्होंने किसी ने भी, ठीक है, एग्जाम में कुछ भी आ सकता है। तो मान लो आपको पूछ दिया कि एक के जी, एक के जी कैरेट का प्राइस, ठीक है, C A double R O T, ठीक है, एक के जी कैरेट का जो प्राइस है वो मान लो, आ, वो मान लो एटीन रुपीज़ है, वो मान लो एटीन रुपीज़ है। तो आपको पूछा जाएगा कि थ्री, मतलब कुछ भी पूछ सकता है कि one and two over four, ठीक है, या पूछा जा सकता है कि two and one over three, ठीक है, या पूछा जा सकता है कि two and one over five, ठीक है। मतलब कि ये जो यहाँ पे मिक्स्ड फ्रैक्शन दे रखे हैं, मिक्स्ड फ्रैक्शन में पूछा गया है कि इतने केजी का कित-, क्या प्राइस होगा, ठीक है। सबसे पहले तो आपको जो है वो मिक्स्ड फ्रैक्शन जो है वो सॉल्व करना आना चाहिए। मिक्स्ड फ्रैक्शन को कैसे सॉल्व करते हैं, तो आप इसको सॉल्व कर सकते हैं, जैसे, जैसे मान लो फोर वन जा फोर, फोर, फोर आ गया, फोर प्लस टू करेंगे four five six, six upon four, तो ये पूछा था सिक्स अपॉन फोर का जो है वो प्राइस कितना होगा, तो सिक्स अपॉन फोर से एटीन मल्टीप्लाई कीजिए, ठीक है। वैसे मान लो अगर आपसे पूछा जाए two and one over three, तो आपको बताया कि इन दोनों को आपस में मल्टीप्लाई करते हैं और यहाँ पे जो भी आता है उसको प्लस कर देते हैं। थ्री टू जा सिक्स, सिक्स और वन हो गया सेवन, तो सेवन अपॉन थ्री का पूछ रहा है, ठीक है। यहाँ पे इसको देख लीजिए, फाइव टू जा कितना हो गया, इसको मल्टीप्लाई करना फाइव टू जा टेन और फिर टेन में वन प्लस करना है, ten plus one eleven upon five, ठीक है। तो ऐसे क्वेश्चन भी आपको पूछे जा सकते हैं। फिर आपने सिंपल तरीके से इलेवन अपॉन फाइव को एटीन से मल्टीप्लाई करना है, जैसे कि मान लो eleven upon five multiply by eighteen. अब देखिए फाइव से एटीन तो करता नहीं है, अपना फाइव से इलेवन करता है, तो ऊपर ऊपर मल्टीप्लाई, ऊपर ऊपर मल्टीप्लाई करिए, नीचे जो है वो आपका फाइव ही रहेगा, तो आपका आंसर निकल जाएगा, ठीक है। तो ऐसे आप इन क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते हैं, ठीक है। जैसे मान लो एक क्वेश्चन ले लेते हैं, जैसे मान लो आपको क्वेश्चन आ गया कि जो टोमेटो है, ठीक है, आपके पास टमाटो की जो कॉस्ट है, ठीक है, टमाटो की जो कॉस्ट है वो मान लो ट्वेल्व रुपीज़ थी, ठीक है। उसने पूछ दिया था कि two and half, two and half होता है ढाई, ठीक है, मतलब कि दो में आधा और, ठीक है। अगर आप चाहो इस क्वेश्चन को तो दो का पहले निकाल सकते हैं, फिर हाफ का निकाल सकते हो, लेकिन ऐसे नहीं करना है, टाइम वेस्ट हो जाएगा। आपने पहले मिक्स फ्रैक्शन को सॉल्व करना है, ठीक है। टू टू जा कितना हो जाएगा फोर, और फोर प्लस वन कितना हो जाएगा फाइव। तो मिक्स फ्रैक्शन को हमने जो वो इम्प्रॉपर में चेंज कर दिया। आपको पता होना चाहिए कि मिक्स फ्रैक्शन हमेशा ही इम्प्रॉपर बनता है, ठीक है, क्योंकि ऊपर वाला जो है वो बड़ा हो जाता है और नीचे वाला जो डिनोमिनेटर है वो छोटा हो जाता है, तो इम्प्रॉपर फ्रैक्शन ऐसा होता है, ठीक है। तो फाइव पॉइंट टू, तो फाइव पॉइंट टू का जो प्राइस होगा तो five point two multiply by twelve करिए, तो टू वन जा टू, सिक्स टू जा ट्वेल्व होता है, ठीक है, और ऊपर बच के फाइव और सिक्स, ठीक है, फाइव और सिक्स बच गए। ये जो फाइव और सिक्स है इन दोनों को आपस में मल्टीप्लाई करना है, फाइव सिक्स, तो फाइव मल्टीप्लाई बाई सिक्स कितना होता है, फाइव सिक्स का कितना होता है थर्टी, तो थर्टी रुपीज़ प्राइस निकल गया किसका, two and half, two and half मतलब कि दो और आधा, टू और हाफ, ठीक है, two and half, two and one over two का जो टमाटो, अगर आपने मान लो टमाटो का जो प्राइस है ट्वेल्व रुपीज़ है, आपको चाहिए टू एंड हाफ, तो आपको देना पड़ेंगे कितने रुपीज़, थर्टी रुपीज़ आपको देना पड़ेंगे। तो ऐसे आपने इन क्वेश्चन को सॉल्व करना है। चलिए ये तो हो गया एक टॉपिक कि आपने जो वो कुछ इस तरह से भी क्वेश्चन पेपर में आ सकता है, ठीक है। मान लो अगर आपको आ गया फैक्टर ट्री बनाने के लिए, फैक्टर ट्री भी किसी भी नंबर का आ सकता है। जैसे मान लो आपको आ गया थर्टी सिक्स का, आ, आपको बोला कि फैक्टर ट्री बनाइए इसका। अब थर्टी सिक्स जो है, ठीक है, सबसे पहले इसको ब्रेक करिए। थर्टी सिक्स को आप पहले किसी भी दो नंबरों में ब्रेक कर सकते हो, ठीक है। आपके पास ऑप्शन है फैक्टर ट्री बनाने के लिए, ठीक है। आप आपका जो फैक्टर ट्री है किसी दूसरे बच्चे से जो वो बिल्कुल अलग हो सकता है, ठीक है। तो वैसे मैंने टू से पहले कर लिया, जैसे सिंपल तरीके से टू से मैं करता हूँ, मुझे पता है कि टू से जो है वो थर्टी सिक्स जाता है, टू से थर्टी सिक्स जाता है, तो कितने से जाता है, टू एटीन जा होता है, ठीक है, टू एटीन जा। तो मैंने पहले टू और एक साइड एटीन लिख दिया, ठीक है। फैक्टर ट्री बना रहा हूँ मैं, फैक्टर ट्री, फैक्टर ट्री, ठीक है। आपको कुछ भी पूछा जा सकता है, आपके पास ऑप्शन होता है इसमें कि आप कैसे भी इसको ब्रेक कर सकते हैं। टू और एटीन में मैंने इसको तोड़ा। अब टू तो, टू तो जो है वो छोटे से छोटा नंबर बन चुका है, तो छोटा प्राइम नंबर है, तो आगे इसको नहीं तोड़ना है। तो एटीन को हम लोग इसको तोड़ सकते हैं। अब आपको पता है कि एटीन जो है वो टूट सकता है, ठीक है। एटीन को कैसे तोड़ें हम, एटीन को हम तोड़ सकते हैं, देखिए सिक्स और थ्री में तोड़ सकते हैं, टू और नाइन में तोड़ सकते हैं, ठीक है। यहाँ पर भी आपके पास ऑप्शन आ जाता है कि आप इसको किस में तोड़ेंगे। फिर से आपके पास ऑप्शन है, मैं इसको फिर से टू से तोड़ रहा हूँ, टू एक साइड लिख लिया और इस साइड लिख लिया मैंने नाइन, क्योंकि नाइन टू जा एटीन होता है, ठीक है। उसके बाद टू तो फिर से छोटा हो गया, तो आपके पास फिर से ऑप्शन है कि नाइन को दो तरीके से तोड़ सकते हो। एक तो थ्री थ्री जा नाइन होता है, अच्छा थ्री थ्री जा ही नाइन होता है, बाकी आप किसी में भी इसको नहीं तोड़ सकते क्योंकि टू से नहीं जाता है, थ्री से जाता है, ठीक है, फोर से नहीं जाता, फाइव से नहीं जाता, तो ये थ्री थ्री से ही जाएगा, थ्री और इस साइड आ गया थ्री, ये जो होगा हमारा फैक्टर ट्री बन चुका है, ठीक है। तो ऐसे फैक्टर ट्री आपने बनाना है, ठीक है। यहाँ पर आपके पास ऑप्शन था कि आप इसको ऐसे भी तोड़ सकते हैं, जैसे कि मान लो मैंने यहाँ पे अच्छा एटीन को मैंने मान लो ऐसे तोड़ दिया यहाँ पे, ठीक है, तो ऐसे भी तोड़ सकता हूँ मैं, सिक्स और थ्री लिख दिया, ऐसे भी मैं कर सकता हूँ, सिक्स और थ्री लिख दिया, फिर सिक्स को मैंने टू और थ्री लिख दिया, ऐसे भी मैं इसको कर सकता हूँ, ठीक है। तो ये आपके पास ऑप्शन है, आप इसको जो वो जैसे मर्जी फैक्टर ट्री बना सकते हो, ठीक है, ओके। चलिए एक और क्वेश्चन लेते हैं, एक जो फिल इन द स्क्वायर है, ठीक है, फिल द स्क्वायर, वो भी आपने प्रैक्टिस करनी है, दो ही क्वेश्चन है, उनकी भी आपने प्रैक्टिस करनी है, ठीक है। अगर मान लो आपको पूछा जाए कि जैसे कि एक क्वेश्चन और है आपके सिलेबस में कि जैसे आपको बोला जाए यस, जैसे एक स्क्वायर दिया गया है, उसके मान लो मैंने कर दिए कितने पार्ट, यहाँ पे कर दिए मैंने इसके थ्री सिक्स, ठीक है, कितने पार्ट हो गए, तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह बारह, ठीक है। तो यहाँ पे कितने कितने पार्ट हो गए इसके, ट्वेल्व पार्ट हो गए। तो आपको पूछा है, आपको पूछा गया कि इसको जो है वो आ, इसको जो वो सेवन अपॉन ट्वेल्व को सेड करिए, मतलब कि सेड आपको बोला गया कि सेड करिए, फ्रैक्शन में दे रखा है, सेड करिए सेवन ट्वेल्व पार्ट, ठीक है, सेवन अपॉन ट्वेल्व पार्ट इसका जो वो आप सेट करिए। तो आपको यहाँ पे पता होना चाहिए कि ऊपर वाला जो है वो न्यूमरेटर होता है और नीचे वाला डिनोमिनेटर होता है। डिनोमिनेटर का मतलब यहाँ पे है कि टोटल जो वो पार्ट है, यहाँ पे जो वो टोटल पार्ट दे रखे हैं, ठीक है, टोटल पार्ट दे रखे हैं। टोटल पार्ट का यहाँ पे मतलब है कि ट्वेल्व जो है वो यहाँ पे टोटल पार्ट देखे हैं, आप लोग काउंट कर सकते हैं वन टू, अगर टोटल पार्ट नहीं दे रखे हैं तो ट्वेल्व पार्ट इक्वल पार्ट होने ज़रूरी है, तभी आप आपका जो है वो सेट कर सकते हो, तभी आपका जो वो एग्जैक्ट करेक्ट जो है वो आंसर होगा। तो ट्वेल्व का होना ज़रूरी है, ट्वेल्व पार्ट जो है वो होना ज़रूरी है। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे जो ट्वेल्व पार्ट है। अब देखिए यहाँ पे बोला है कि सेट करिए सेवन, मतलब कि ट्वेल्व में से सेवन को सेट करिए। तो कोई भी सेवन आप यहाँ से सेट कर सकते हो क्योंकि सभी जो वो पार्ट यहाँ पे इक्वल है। तो मैंने कर दिया वन, दूसरे वाला मैंने ये कर दिया, थर्ड मैंने ये कर दिया, ठीक है, फोर्थ मैंने ये यहाँ पे कर दिया और फिफ्थ मैंने यहाँ पे कर दिया, सेवन करने हैं, सिक्स्थ मैंने ये वाला कर दिया One two three four five six हो गया और सेवन मैंने ये वाला कर दिया, ठीक है। तो मैंने इसको सीड कर दिया सेवन अपॉइंट ट्वेल्व, ठीक है। ध्यान रहे अगर आपको पार्ट तो पार्ट दे रखे हैं तो ठीक है, टोटल पार्ट अगर नहीं दिए हैं तो टोटल पार्ट करना पहले ज़रूरी है। जैसे मान लो ट्वेल्व है तो ट्वेल्व पार्ट इक्वल पार्ट होने बहुत ज़रूरी है, ठीक है। उसके बाद आप सेवन पार्ट बोला है कि ट्वेल्व में से सेवन करिए तो सेवन को करिए, जो न्यूमिनेटर होगा उतने पार्ट आपने सेट करने हैं। तो ऐसा भी ये तो बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है। जैसे कि मान लो आपको पूछा गया कि जैसे कई बार ऐसे क्वेश्चन भी पूछे जाते हैं कि फैक्टर, अच्छा फैक्टर की मैंने आपको बता दिया कि फैक्टर कैसे बनाते हैं, फैक्टर और मल्टीपल भी आपको आने चाहिए, ठीक है। अगर मान लो आपको ऐसा क्वेश्चन पूछा गया, जैसे मान लो जैसे एमसीक्यूज़ भी आपको आएंगे पेपर में, एमसीक्यूज़ उसमें जो वो आपको मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन होंगे, थ्री थ्री ऑप्शन होंगे, फोर ऑप्शन नहीं होंगे, थ्री ही ऑप्शन होंगे। जैसे मान लो आपको पूछा गया कि जैसे मान लो आपको पूछा जाएगा कि कुछ भी पूछा जा सकता है, ऐसा नहीं है कि ऐसे क्वेश्चन आएंगे, आपको इनसे रिलेटेड क्वेश्चन आ सकते हैं पेपर में, ठीक है। ये तो आपकी रिवीजन है, तो इन इन क्वेश्चन का इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट मैं यहाँ पे बता रहा हूँ, तो इन क्वेश्चन का आपने घर में प्रैक्टिस करनी है, ठीक है। जैसे मान लो आपको पूछा गया कि मल्टीपल ऑफ मल्टीपल ऑफ फाइव, तो ऑप्शन है आपके पास सिक्स, बी ऑप्शन है फिफ्टीन और सी ऑप्शन है मान लो सेवनटीन, ठीक है। तो इनमें से मल्टीपल कौन सा है फाइव का, तो आपको पता है कि मल्टीपल क्या होते हैं, मल्टीपल क्या होते हैं, मतलब मतलब कि इसके टेबल में आना चाहिए और जो मल्टीपल होता है वो इससे जो है वो डिवाइड हो जाना चाहिए, ठीक है। क्योंकि मल्टीपल और डिवीजन जो है वो एक दूसरे का इनवर्स होता है, तो इसलिए फाइव का जो मल्टीपल है फिफ्टीन होगा, फाइव के टेबल में फिफ्टीन आता है और फिफ्टीन भी फाइव से डिवाइड हो जाता है, ठीक है। फाइव थ्री या फिफ्टीन होता है, सिक्स नहीं आता है, सेवनटीन नहीं आता है, ठीक है। तो मल्टीपल कौन हो गया, फिफ्टीन हो गया। ये तो बहुत ही सिंपल क्वेश्चन था। तो कुछ ऐसे क्वेश्चन की आपने प्रैक्टिस करिए, ठीक है। कल फिर से मैं, कल आपने आगे पढ़ना है, ठीक है। एक और क्वेश्चन, जैसे कि मान लो आपको पूछा जाएगा कि four point six two nine plus करिए ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो ज़ीरो फोर और इसमें और प्लस करिए कि टू फोर पॉइंट नाइन, ठीक है। मान लो ऐसे जो वो आपको पेपर में पूछा गया, तो आपने क्या करना है, ये बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है, प्लस ही करना है इसमें, ठीक है। तो मैंने आपने पहले जो वो फर्स्ट नंबर लिखना है फोर सिक्स टू नाइन, इसमें कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा कि आप कौन सा नंबर पहले लिखो, बड़ा लिखो या छोटा लिखो, आपने प्लस ही करना है। लेकिन जब आपने माइनस करना है तो आप लोग बड़ा नंबर पहले लिखें, ठीक है। Four six seven, four point six two nine, ठीक है। सबसे पहले मैंने ये वाला नंबर लिख लिया और दूसरे वाला नंबर लिखने के लिए मुझे पॉइंट के नीचे पॉइंट लिखना पड़ेगा, तो इसके नीचे जो वो पॉइंट के नीचे मैंने पहले ही पॉइंट लगा लिया, तो पॉइंट के इस साइड देखिए जीरो जीरो फोर है, तो जीरो जीरो फोर मैंने लिखा, इस साइड तो जीरो है तो जीरो लगाया, ठीक है। बाकी दूसरा नंबर, तीसरा नंबर ले आते हैं, तो पॉइंट के नीचे पॉइंट लगा लिया मैंने, ट्वेंटी फोर है, ट्वेंटी फोर जो वो लेफ़्ट हैंड साइड में। तो फोर लिखा मैंने और यहाँ पे टू लिख लिया, ठीक है। और आगे है पॉइंट के आगे नाइन और यहाँ पे जीरो जीरो मैंने लगा ली। अच्छा टू के ऊपर कुछ भी नहीं है तो यहाँ पे आप जीरो जीरो लगा सकते हैं। फिर आप प्लस कीजिएगा, जब आप प्लस करेंगे तो आपको बताया प्लस कैसे करते हैं। नाइन और फोर कितने होते हैं, थर्टीन, थर्टीन का थ्री मैंने यहाँ पे लिख दिया, थर्टीन का मैंने यहाँ पे थ्री लिख लिया और वन कैरी बच गई, ठीक है। टू और वन कितना हो गया, थ्री का वन कैरी भी थी, ठीक है। सिक्स और नाइन कितना होता है, सिक्स नाइन और सिक्स कितना होता है, फिफ्टीन। तो फिफ्टीन का मैंने यहाँ पे फाइव लिख लिया, वन कैरी फिर से आगे फॉरवर्ड होगी, फोर और फोर एट होते हैं और वन नाइन होते हैं, पॉइंट के नीचे पॉइंट लगाएं, ठीक है। ये आपको पता है पॉइंट के नीचे ही पॉइंट लगना होता है, ठीक है। तो टू है यहाँ पे टू लिख दिया, तो हमारा आंसर आ गया ए वाला, ठीक है। आपको माइनस की भी प्रैक्टिस करनी है, डेसिमल में आपको आ सकता है, ठीक है, आपने प्लस की भी प्रैक्टिस करनी है, ठीक है। तो ऐसे क्वेश्चन की आप आज प्रैक्टिस करिए, आपका होमवर्क आज यही है, आप रिवीजन करिए पूरे सभी चैप्टर का, फोर चैप्टर का रिवीजन करिए, ओके। सभी होमवर्क भेजेंगे, रिवीजन करिए, होमवर्क डन भेजिए। जब आप रिवीजन कर चुके हो तभी आपकी जो है वो प्रेजेंट लगेगी, ओके, थैंक यू.